और इसे बीच सूत्रों के हवाले से आपको बड़ी खबर बता दे कॉंग्रेस को 9 सीट देने पर आरजडी सहमत हुआ है तो सीटों के नाम पर आज अंतिम चर्चा आरजडी पूर्णिया सीट देने को तैयार नहीं है ये सूत्र बता रहे हैं किशन गंश, कटिहार, सुपॉल, भागलपूर, समस्तिपूर, पठना साहिब, मुझजपरपूर, शिभर और पश्मी चमपारंड के साथ-साथ वालमिकी नगर, सासा राम, गुपाल गंश सीट पर कॉंग्रेस चुनाव लड़ सकती है तो सूत्रों के हवाले से आपको इस वक्त की बड़ी ख़बर बता रहे हैं सीटों को लेकर सहमती बन चुकी है और बताए जा रहा है कि 9 सीट कॉंग्रेस को मिल सकती है हलाकि पूर्निया सीट को लेकर सस्पिन सभी भी बरकरार है क्योंकि सूत्र ये बता रहे है कि आज़री पूर्निया सीट देने को तयार नहीं है जबकि आपको पता होगा कि पप्पो इयादब ने कॉंग्रेस ससलिये जोइन किया क्योंकि पूर्निया से चुनाव लड़ना चाहते थे शिवम प्रतापधिक जानकारी के साथ जुड़ेवे शिवम क्या सहमती बन गई कौन-कौन सी सीटे है जो किसके खाते में जाने वाली है देखे मिनको स्टीट के लिएक को लेकर नियस्टीन बता रहा है लेकिन अभी एक से दो एजिस कीते हैं जिनको लेकर सहमती नहीं बन पाई यही एक बज़े है कि आज फिर कॉंग्रेस और आज एडी की बैटक होगी दरसल कल की बैटक के बाद तेजस्टी यादाओ जो फीड़बेक बैटक में मिला था अभी सूत्री दावा कर रहे हैं कि आज जिनको बैटक होने वाली है इसमें कॉंग्रेस इसको लेकर और दबाओ बनाएगी यानि कि अभी आप यह कह सकते हैं कि पप्पू का मामला अधर में दूसरी बड़ी बाद की जो कल बैटक होई उसका माहोस सकारात्मक रहा लेकिन कॉंग्रेस पार्टी मजबू सीटों की मांग कर रहे हैं कॉंग्रेस का यह कहना है सिर्फ संक्या बनके हिसाब से काम नहीं होगा हमें सीटे मजबू चाहिए आज सूत्री दावा कर रहे हैं कि आज दुपैर में एक और बैटक है अभी तक की जो इस्टिती है उसके बतावे कॉंग्रेस किशंगन कटियार सुकॉल भागलपूर समस्टिपूर पटना साहिब मुझफ़पूर या सिवर में पश्मी जंपारण या वालमीक नगर सासाराम और घुपाल के इन में से एक सीट इन में से लड़ेगी मंगर साहबार साहम होई बैटक को लेकर तेजस्ट्व यादो लालू यादों से स्वीडवेग लेने के बाद आज एक बार सिर्फ कॉंग्रेस देताओं के साथ बैटक करेंगे और उसके बाद फाइनल मोहर लग जाएगी और आने वाले इसी वीक में पटना में सीट सेरिं लेकिन इसी तोर पर पपू यादो चुनावी मैदान में पूछ सकते हैं यानि कि पपू यादो आप बैक दूर नहीं जाने वाले हैं पपू यादों से बाकाइदा कॉंग्रिस और लालू यादों दोनों से सहमत लेने के बाद ही चले शिवम आप इस पर नजर बनाई रखे देखना होगा आज की बैठक में क्या कुछ फैसला लिया जाता है इंडिया लाइंस की तरफ से